Hello friends, welcome to my channel Asha की होप। तो दोस्तों, हम समझते हैं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और मैं भी स्वस्थ हूँ। तो आज चल रहे हैं हेल्दी डाइट बनाने, जो सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। तो आज चलिए हम चला बनाते हैं बेसन का चीला। तो इसमें देखिए हम बेसन लिए हैं, तो ये तीन कटोरी अपने अंदाज़ा भर आप ले लीजिए। तीन कटोरी मैंने लिया है बेसन और इसको हम चाल ले रहे हैं। देखिए ये थोड़ा सा गुठली आ गई है क्योंकि बरसात के सीज़न में होता है। इसको हम फोड़ लेंगे हाथ से दबा के थोड़ा सा। तो देखिए ये हो जा रहा है। तो इसी तरह अब हम ले लिए हैं इसको तीन कटोरी बेसन। अब इसमें हम लाल मिर्च डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे। बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाएंगे क्योंकि अपने खाने के अनुसार ही बनाएंगे दोस्तों। अब इसमें नमक डाल दे रहे हैं। नमक डालने के बाद इसमें हम हल्दी डालेंगे। हल्दी डालने के बाद फ्रेंड्स इसमें लहसुन मिर्चे का पेस्ट डाल सकते हैं, अजवाइन और हींग, इतनी चीज़ें आप डाल दें, मैं नहीं डाल रही हूँ। तो दोस्तों आप डाल आप डाल दीजिएगा इसे, और चाहे तो आप इस तरह बनाइएगा तो सबका स्वाद थोड़ा सा अंतर हो जाता है। तो मैं बराबर बनाती रहती हूँ फ्रेंड्स, तो इस बार ऐसे ही बना रही हूँ, थोड़ा जल्दी में है कि फटाफट बना लूँ। तो दोस्तों देखिए इसको हम घोल रहे हैं और हम इतना घोलेंगे कि इसमें गुठली ना रह जाए। देखिए गुठलियाँ दिख रही है, तो इसमें ना रह जाए इसलिए क्योंकि ये गुठलियाँ जो होती हैं ये बाहर से तो लगेगा कि हाँ सना हुआ है, मतलब गोल में मिला हुआ है, लेकिन अंदर इसको फोड़ेंगे तो इसके अंदर सूखा सूखा बेसन निकलता है। अब देखिए लहसुन और हरी मिर्च मैंने बारीक बारीक काट लिया है, पीसी नहीं हूँ बट काट ली हूँ, और प्याज भी काट ली हूँ। तो अब देखिए इसको इसके साथ मिला के मैंने घोल लिया। अब गैस जला के तवा रखे हैं, तवा हमारा गर्म हो गया है फ्रेंड्स। तो अब इस पे हम तेल लगा रहे हैं, तो तेल पूरा चारों तरफ हम लगा लेंगे। हालांकि ये नॉन स्टिक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी हल्का सा तेल का स्वाद भी तो आना चाहिए खाने में। तो हल्का सा तेल लगा के इस चीले को हम बेसन को डाल देंगे और इसको फैला लेंगे। देखिए दोस्तों दोस्तों जब तक फैला रहे हैं तब तक आप लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें फ्रेंड्स। और इसको बीच-बीच में जब कभी कुछ नहीं समझ में आता है तो आप अवश्य इसे बना के खाएं। ये जल्दी फटाक से जल्दी बन भी जाता है और सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। तो देखिए इसको हम लगा रहे हैं, इसको दोनों तरफ से तेल लगा के हम सेक लेंगे। अगर आपको ज़्यादा तेल नहीं खाना है तो मत लगाइए, एक तरफ थोड़ा छोड़ दीजिए या थोड़ा थोड़ा ही लगाइए, बिल्कुल हल्का हल्का।
क्योंकि ये नॉन स्टिक है, इस पर जलना है नहीं तो ये आप जैसे भी इसको चाहे आप बना सकते हैं। तो देखिए एक तैयार हो गया है चीला मेरा, और दूसरा भी चलना है तैयार करने। तो दूसरे में फ्रेंड्स मैंने तेल नहीं लगाया है, क्योंकि पहले मैं लगाई थी, वैसे भी ये नॉन स्टिक है, ये चिपकेगा नहीं। तो फ्रेंड्स इसको भी मैं डाल के फैला दी हूँ, ये फैल गया है। और इसको पकने तक थोड़ा एक तरफ कड़ा हो जाए तभी पलटा जाता है। तो अब इसमें मैं ऊपर से तेल डाल दे रही हूँ और इसको पलट ले रही हूँ। देखिए कितना जल्दी पलट रहा है, मैंने तेल नहीं लगाया है फिर भी, क्योंकि ये नॉन स्टिक का कमाल है। और एक बार अगर तेल लगा लें तो काफ़ी हो जाता है वो, कई शिफ्ट चल जाती हैं। तो देखिए मेरा दूसरा भी ये तैयार हो रहा है फ्रेंड्स। अब हमें chatni की तैयारी करनी पड़ेगी। तो chatni के लिए मैंने ये धनिया साफ़ करके धुल लिया है, इसको ले लेंगे। तब तक हमारा चीला जो है पक रहा है। अब ये लहसुन है, लहसुन ज़्यादा है क्योंकि आप लोग कहेंगे ज़्यादा है, लेकिन कोई बात नहीं, ये ब्लड सर्कुलेशन वगैरह के लिए भी सही रहता है। और इसमें मिर्च भी डालिए तो आप जितना आप तीखा खाते हो उस हिसाब से डालिए, क्योंकि हरी मिर्चें भी है कभी दो में ही बहुत तीखी बन जाती है, कभी चार छः डालिए तो भी नहीं तीखी बनती, तो उस हिसाब से आप डालिए आपके पास जो अवेलेबल और इसमें नमक डाल दिया, अब इसको पीस लेंगे और इस चीले को भी हम उतार लेंगे। ये हो गया है हमारा। अभी chatni में फ्रेंड टमाटर डालना बाकी है, क्योंकि tamaterkichatni है तो ये चीला हो जाए फिर हम करते हैं। तो देखिए इस टमाटर को हम थोड़ा बारीक बारीक काट लेंगे, क्योंकि इसमें पीसना है इसको। एक टमाटर ठीक है फ्रेंड्स, ज़्यादा टमाटर डालने से chatni ज़्यादा हो जाएगी। चटनियाँ जो है पुरानी नहीं अच्छी लगती, फ्रिज में रख दो तो भी नहीं अच्छी लगती। तो ऐसे ताज़ा ताज़ा पीसिए और ताज़ा ताज़ा खाइए। देखिए ये मेरी chatni पिस गई है। अब इसको दूसरे बाउल में मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और देखिए हमारा चीला और chatni तैयार हो गया है, besankacheela और chatni. तो फ्रेंड्स आप लोग भी इसी तरह बनाइए और खाइए और मतलब अपने पूरे परिवार को खिलाइए, क्योंकि इससे कोई नुकसान हो नहीं हो सकता, ये हेल्दी ही होता है। तो जो डाइट वाले हैं वो भी खा लें, जैसे ये घर में बन जाता है तो सभी लोग खाते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। अगली रेसिपी में हम कुछ नया लेके आएंगे। तब तक के लिए दोस्तों टाटा, बाय बाय, नमस्कार। खुश रहिए, चीला बनाइए और खाइए।